अस्सलाम डियर स्टूडेंट्स, आज हम इस वीडियो में जो है वो चैप्टर नंबर एट फ़र्स्ट ईयर जो है उसकी 8.2 एक्सरसाइज जो है वो स्टार्ट करेंगे। तो 8.2 एक्सरसाइज के अंदर हमारे पास जो टॉपिक है एक्चुअली वो है binomial theorem. Binomial theorem. अब binomial theorem मेरे पास क्या चीज़ है और किस तरह से हम इसके क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं और ये कैसे यूज़ किया जाता है, हम सब कुछ इस जो है वीडियो में डिस्कस करेंगे। Binomial मेरे पास क्या चीज़ है? Binomial एक्चुअली मेरे पास जो है वो जो है एक ऐसा अलजेब्राइक एक्सप्रेशन जिसमें सिर्फ दो टर्म्स इंक्लूड होती हैं, ठीक है। Binomial का मतलब क्या है? An algebraic expression, algebraic expression consisting two terms, जैसे कि हमारे पास सच डैट कि हमारे पास कोई है ए प्लस एक्स, ठीक है, इस तरह एक्स माइनस टू वाई, जैसे कोई भी दो, कोई सी भी दो, आ, कोई सा भी ऐसा अलजेब्राइक एक्सप्रेशन जिसमें सिर्फ दो टर्म्स होती हैं, ये हमारे पास क्या कहलाता है? ये हमारे पास Binomial कहलाता है, ठीक है। तो अब हमारे पास क्या है, binomial theorem एक्चुअली कब यूज़ होता है? जैसे let's suppose हमारे पास अगर एक मेरे पास Binomial एक्सप्रेशन है ए प्लस एक्स, इसका अगर मैं स्केयर ओपन करूँ तो आपने इसका जो है वो फार्मूला जो है वो पड़ा हुआ है a square plus two a x plus b square, जिसको आप जो है वो कैलकुलेट ऐसे भी कर सकते हो। अगर हम इसकी पावर को ब्रेक कर दें, टू टाइम्स लिख दें a plus x into a plus x, तो आप बड़ी आसानी से इसको मल्टीप्लाई करके ये जो चीज़ वो फाइंड कर सकते हैं। इसी तरह अगर हमारे पास ए प्लस एक्स की अगर हमारे पास पावर थ्री आ जाए, होल क्यूब आ जाए, तो इसका फार्मूला भी हमें जो है वो बेसिक लेवल पे हमें सिखाया जाता है। नाइन टेंथ में हमने पढ़ा था a cube plus three a square b plus three a b square plus b cube. तो हमारे पास इसको भी हम जो है वो कैलकुलेट कर सकते हैं। हम बच्चों को करवाने के लिए हम हमेशा इस ये चीज़ यूज़ करते थे, हम इनको थ्री टाइम मल्टीप्लाई करेंगे तो यही आएगा, ठीक है। लेकिन जब हमारे पास पावर जो है वो इंडेसिस जो हैं वो थ्री से ग्रेटर आ जाए, जैसे फोर आ जाए, फाइव आ जाए, तो सिक्स आ जाए, टेन आ जाए, जो भी है पॉजिटिव आ जाए, जितनी भी हम यहाँ पे पॉजिटिव पावर करेंगे तो हमारे लिए डिफ़िकल्ट हो जाएगा कि हम इसको किस तरह सॉल्व करते हैं, हम इसको किस तरह एक्सपेंड करेंगे, ठीक है, फार्मूला कैसे ओपन करेंगे। तो उस चीज़ को जो है वो हल करने के लिए हमारे पास जो चीज़ यूज़ होती है वो है binomial theorem. तो एक्चुअली इस binomial theorem को let's suppose अगर मेरे पास एक एन जो है वो पावर है, मेरे पास ए प्लस एक्स की पावर जो है वो एन है, ठीक है। अब एन क्या है, एन के ऊपर मैं एक चीज़ लेता हूँ, एन एक जो है वो पॉजिटिव नंबर है, पॉजिटिव इंटीजर है, ठीक है, ग्रेटर देन ज़ीरो है। जब पॉजिटिव नंबर लूँगा एन तो मेरे पास, मैं इसका फार्मूला कैसे एक्सपेंड करता हूँ, तो उसको एक्सपेंड करने के लिए मेरे पास जो हमने लास्ट चैप्टर में पढ़ा है कम्बिनेशन, तो जो कोफिशिएंट्स हैं जैसे हमारे पास इस binomial theorem के अंदर ये जो हमने सिंपल जो हमारे पास फॉर्म थी ए प्लस एक्स स्क्वेयर की, उसमें जो कॉफिशेंट्स थे यहाँ one two one one three three one, तो इसके लिए हमारे पास पास्कल एक ट्राइंगल है, वो भी मेथड है, लेकिन हम इसको हमारी बुक में नहीं, हम उसको डिस्कस नहीं करेंगे। हम सिर्फ इसको जो है वो कम्बिनेशन से हम अपने जो टर्म्स हैं उनके कॉफिशेंट्स निकालेंगे। तो एक्चुअली मैं सिर्फ पहले डिफाइन कर देता हूँ कि binomial theorem है क्या। तो binomial theorem को हम जब इसको एक्सपेंड करेंगे, ये है एन कम्बिनेशन ज़ीरो, आपने यहाँ से स्टार्ट करना है, ठीक है। एन कम्बिनेशन ज़ीरो, कम्बिनेशन को लिखने का ये भी तरीका भी है, जैसे कि हम मैं यहाँ पे एक्सप्लेन करता हूँ। कम्बिनेशन को दो तरीकों से लिख सकते हैं, एक N combination let suppose R है, ऐसे लिख लो, या फिर जो हमने लास्ट जो है प्रीवियस चैप्टर में पढ़ा था उसकी नोटेशन ये है एन कम्बिनेशन आर, ये दोनों सेम चीज़ें हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ पे ऐसे लिखूँगा, सबसे पहले जो मेरी फर्स्ट टर्म है ए, इसकी पावर मैं हाईएस्ट लूँगा, ठीक है, ए की पावर एन, जितनी पावर है उतनी एन, और एक्स की पावर ज़ीरो से स्टार्ट करूँगा, ठीक हो गया। फिर देख लें कि जब मैं ये जो फर्स्ट टर्म लिखूँगा, फर्स्ट टर्म लिखने का तरीका ये है कि एन कम्बिनेशन ज़ीरो, जो फर्स्ट टर्म है ए, उसका मेरे पास पावर में हाईएस्ट पावर एन लूँगा और एक्स पावर ज़ीरो लूँगा, प्लस अब मैं एन कम्बिनेशन वन लूँगा, ठीक है, और ए की पावर एक कम कर दूंगा, ठीक है। पहले एन थी तो एन में से एक कम करेंगे तो एन माइनस वन आ जाएगी, और एक्स की पावर एक ज़्यादा कर देंगे तो अभी यहाँ ज़ीरो थी तो एक पावर ज़्यादा करेंगे ज़ीरो प्लस वन, वन आ गई। इसी तरह नेक्स्ट टर्म मेरे पास क्या बनेगी, एन कम्बिनेशन टू, और एन कम्बिनेशन टू, टू लिखूंगा तो मेरे पास जो ए है, ए की पावर एक और कम कर देनी है। तो पहले मेरे पास क्या थी, एन माइनस वन थी, तो यहाँ पर एन माइनस टू है और एक्स की पावर एक बढ़ा देनी है तो टू आ जाएगा। इस तरह इसी सीक्वेंस में चलेंगे तो नेक्स्ट टर्म आएगी एन कम्बिनेशन थ्री, ठीक है। कम्बिनेशन कैसे निकालने हैं, कम्बी ये चीज़ हमें क्या देगी, ये हमें कोफिशिएंट्स देंगे, N combination three, N combination two, N combination one और एन कम्बिनेशन थ्री, और यहाँ पे मेरे पास क्या आ जाएगा, ए की पावर क्या आ जाएगी एन माइनस थ्री और एक्स की पावर क्यूब आ जाएगी। इस तरह ये चलता जाएगा चलता जाएगा और हमारे पास up to so on nth term n combination n तक जाएगा। और यहाँ पर क्या होगा कि जो ए की पावर हो जाएगी वो ज़ीरो हो जाएगी, ठीक है, ए की पावर क्या हो जाएगी ज़ीरो और एक्स की पावर एन हो जाएगी। देखें इसको ज़रा समझें सीक्वेंस को, सीरीज़ जो हम एक्सपेंड कर रहे हैं कि ए की पावर क्या है वो ए के कम हो रही है और एक्स की पावर ए के ज़्यादा हो रही है, ठीक है, और एंड पे आते आते ए की कम होते होते ज़ीरो हो जाएगी और एक्स की एक ज़्यादा होते होते एन तक चली जाएगी। तो इसी चीज़ का नाम जो मेरे पास वो क्या है, binomial theorem है, कि मैं अपने जो एक्सप्रेशन है इसको जब मेरे पास एक ऐसा Binomial फैक्टर आता है जिसके ऊपर पावर है वो हाईएस्ट पावर होती है, जिसको मैं आ, अपने जो प्रीलिमिनरी जो हम पहले पढ़ते थे उस तरह नहीं सॉल्व कर सकता, तो मैं उसको इस तरह binomial theorem से इसको एक्सपेंड करता हूँ। तो एक्चुअली यही मेरे पास जो एक्सप्रेशन है वो है binomial theorem, यही मेरे पास Binomial theorem है। अब Binomial theorem से क्वेश्चन कैसे सॉल्व करेंगे, जैसे मैं एक एग्जांपल ले लेता हूँ, एक सिंपल, अगर मैं अपने अच्छा Binomial theorem से मैं अगर इसी को ही सॉल्व करूँ, मेरे पास क्या है, a plus x, a plus x का स्केयर ले लूँ, अगर मैंने इसको इसी तरह सॉल्व करना है तो मेरे पास क्या था, अब एन की जगह पे आएगा टू आ जाएगा, ठीक है, एन की जगह पे क्या आ गया टू, तो मेरे पास क्या आएगा सबसे पहले टू कम्बिनेशन ज़ीरो, अगर मैं इसको कंपेयर करूँ अपने जनरल जो फार्मूला है तो क्या है मेरे पास एन कम्बिनेशन ज़ीरो है ना फर्स्ट टर्म, तो यहाँ पे एन की जगह पे टू है, तो टू कम्बिनेशन ज़ीरो और ए की पावर जो हाईएस्ट थी क्या है टू, और जो एक्स है उसकी पावर क्या आ जाएगी ज़ीरो, ठीक है, ए की पावर टू और x power zero, plus next term क्या होगा टू कम्बिनेशन वन, अब क्या आएगा ए की पावर एक कम कर देनी है और एक्स की एक ज़्यादा कर देनी है, ठीक है, तो ए की पावर यहाँ पे टू थी, यहाँ पे वन आ गई, और एक्स की पावर यहाँ ज़ीरो थी तो एक ज़्यादा करेंगे तो वन आ जाएगी, प्लस टू कम्बिनेशन टू, ठीक है, और यहाँ पे मेरे पास क्या आ जाएगा ए की पावर एक और कम करेंगे तो ए की पावर क्या होगी ज़ीरो, और एक्स की पावर एक ज़्यादा करेंगे तो एक्स पावर टू, और यहाँ पे हम स्टॉप कर देंगे, ठीक है। इसको हम अगर सॉल्व कर सॉल्व करें तो टू कम्बिनेशन ज़ीरो आप कैलकुलेटर पे कर, जिसको जब सॉल्व करोगे तो वो वन के इक्वल होता है, ठीक है, तो वन इंटू ए स्क्वेयर, और किसी भी वेरिएबल की पावर अगर ज़ीरो हो तो वन के इक्वल होता है, ठीक है, तो ये भी जब वन इससे मल्टीप्लाई करेगा तो यही नंबर बन जाएगा, और टू कम्बिनेशन वन जब आप कैलकुलेटर पे निकालेंगे तो वो आएगा टू, और ये मेरे पास आ गया ए एक्स, और टू कम्बिनेशन टू क्या मेरे पास ये वन आ गया, ठीक है, जब इसको कैलकुलेटर पे आप सॉल्व करेंगे टू कम्बिनेशन टू को तो मेरे पास क्या आएगा वन, तो इसका कोफिशिएंट भी वन आ गया, और ये ए की पावर ज़ीरो, ये भी हमारे पास पता है किसी भी वेरिएबल की पावर जब ज़ीरो आ जाए तो क्या होता है वन, और ये मेरे पास एक्स स्क्वेयर आ गया, तो मेरे पास यहाँ पे क्या बनेगा a square plus two a x plus x square, ठीक है। तो अगर आप देखें तो ये वही सेम चीज़ वही बनी है जो हम जो था वो फार्मूला पढ़ते थे होल स्क्वेयर का, ठीक है, कि a square plus two a b plus b का स्क्वेयर। तो एक्चुअली हम इसी तरह, ये तो हमारे पास यहाँ पे पावर टू थी, जब हमारे पास पावर थ्री होगी, ये पावर फोर होगी, मैं इसको पावर जो लेट्स सपोज एक मैं एग्जांपल लेता हूँ, यहाँ पर हमारे पास एक्सरसाइज का ये क्वेश्चन ले लेता हूँ, टू पॉइंट टू का क्वेश्चन नंबर वन का फर्स्ट पार्ट ले लेते हैं, इसको सॉल्व करते हैं, आपके स्मार्ट सिलेबस में भी है। आ, हमारे पास है यहाँ पे एक्सरसाइज क्वेश्चन 8.2 का क्वेश्चन नंबर वन है। क्वेश्चन की स्टेटमेंट है using binomial theorem theorem expand the following, ठीक है।
Expand the following, ठीक है, ये मेरी स्टेटमेंट है। उसका फर्स्ट पार्ट मेरे पास है a plus two b, a plus two की बी की पावर फाइव। अब देखिए मेरे पास पावर फाइव आ गई, तो मैं इसको जो है वो बाय binomial theorem एक्सपेंड करूँगा, ठीक है, बाय binomial theorem क्या है जी, ए प्लस बी इसकी पावर क्या है five, two b sorry five. तो सिंपल हम जो है अपने फार्मूले के अकॉर्डिंग जो है इसको देखेंगे, ठीक है, ठीक है। मेरे पास क्या है जी, ए यहाँ से जो है फाइव कम्बिनेशन, एन की वैल्यू हमारे पास क्या है, एन क्या है यहाँ पे फाइव है, तो फाइव कम्बिनेशन ज़ीरो, ए की पावर फाइव एंड टू बी की पावर ज़ीरो, ठीक है। यहाँ से बिल्कुल आपने जैसे आपको पास जनरल फॉर्म है उस तरह आपने इसको एक्सपेंड कर देना, ठीक है। प्लस फाइव कम्बिनेशन वन, ए की पावर, अब यहाँ पे फाइव थी तो एक कम करनी है फोर, ठीक है, और टू बी की पावर क्या आ जाएगी वन, इसकी पावर एक बढ़ा देनी है। मतलब फर्स्ट नंबर जो होगा Binomial जो हमारे पास एक्सप्रेशन है, जो फर्स्ट टर्म होगी, फर्स्ट टर्म की पावर एक कम रिड्यूस करते जाना है और सेकंड टर्म की पावर एक एक बढ़ाते जाना है, ठीक है। अब मेरे पास क्या आएगा यहाँ पे, प्लस फाइव कम्बिनेशन टू, ए की पावर थ्री, टू बी, ये सेकंड टर्म का यहाँ पे स्केयर आ जाएगा, ठीक है, प्लस फाइव कम्बिनेशन थ्री, ए का स्केयर और टू बी की पावर थ्री आ जाएगी। इस तरह इसको नेक्स्ट करेंगे तो फाइव कम्बिनेशन फोर, ए की पावर मेरे पास क्या आ जाएगी, यहाँ पे एक और कम होगी, ए आ गई, और सेकंड टर्म की जो पावर है मेरे पास क्या आ जाएगी, टू बी की पावर क्या आ गई फोर, और लास्ट पे क्या आएगा फाइव कम्बिनेशन फाइव, और ये मेरे पास क्या आएगा, ए की पावर यहाँ पे ज़ीरो बन जाएगी और टू बी की पावर क्या आ जाएगी फाइव आ जाएगी, ठीक है। बिल्कुल मैंने सिमिलरली उसी वे में इसको एक्सपेंड किया है। और मेरे पास यहाँ पे अगर हमने एक चीज़ नोट करें तो जो कम्बिनेशन है वो क्या दे रहा है हमें, वो जस्ट हमें कोफिशिएंट्स दे रहा है, ठीक है। हमारी टर्म्स के क्या दे रहा है, जो हमारी Binomial एक्सप्रेशन है उसकी टर्म्स के जो है कोफिशिएंट्स दे रहा है, ठीक है। तो हमें कोफिशिएंट्स हेल्प करने में जो है वो कम्बिनेशन हम जो है वो यूज़ करते हैं। इस तरह हमारे पास इसको हम सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। इसको सॉल्व करेंगे तो हमारे पास, अच्छा ये हमने सॉल्व कर लिया। अब मेरे पास क्या था, फाइव कम्बिनेशन ज़ीरो क्या आएगा, ठीक है। फाइव कम्बिनेशन ज़ीरो को मैं लिखता हूँ, वो तो वन आएगा, ठीक है, सिंपल।
यहाँ से is equals to five combination zero मेरे पास क्या आ गया वन, ठीक है, इसकी यहाँ पे वन और ए की पावर क्या है फाइव और टू बी की पावर ज़ीरो ये भी वन है, ठीक है, तो इसको भी जब इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो यही टर्म रहेगी, प्लस फाइव कम्बिनेशन वन, तो फाइव कम्बिनेशन फाइव वन जो है वो फाइव ही रहेगा, ठीक है, ये फाइव आ गया और ए की पावर जो है वो फोर है और इंटू टू बी की पावर क्या है वन है, ठीक है। इसी तरह मेरे पास क्या है फाइव कम्बिनेशन जब आप टू कैलकुलेटर पे जो है वो फाइंड करेंगे तो वो आएगा मेरे पास फोर्टी, ठीक है, फाइव कम्बिनेशन टू क्या आएगा फोर्टी, तो आपने फोर्टी लिखा और आगे मेरे पास क्या है a cube into two b का square. Similarly plus five combination three निकालेंगे तो उसका मेरे पास जो आ, मेरे पास कोफिशिएंट आएंगे वो क्या है, यहाँ पे जो है ना वो हमने मिस्टेक की है एक, आ, जी यहाँ पे हम क्या करेंगे सिंपल जो है फाइव कम्बिनेशन वन जो है वो मेरे पास फाइव आ गया, फाइव कम्बिनेशन टू मेरे पास टेन आएगा, ठीक है, फोर्टीन ही टेन आएगा, ठीक है, टेन इंटू ए। इस तरह फाइव कम्बिनेशन जो है फोर हम निकालेंगे, सॉरी फाइव कम्बिनेशन वन हमने निकाल लिया, फाइव कम्बिनेशन टू निकाल लिया, ये आ गया, फाइव कम्बिनेशन थ्री निकालेंगे, ठीक है, तो फाइव कम्बिनेशन जब थ्री हम कैलकुलेटर पे फाइंड करेंगे वो मेरे पास अगेन टेन आ जाएगा, ठीक है, तो वो क्या आएगा टेन, मेरे पास क्या आएगा, हाँ जी टेन इंटू ए स्केयर, ये वाली टर्म हम लिख रहे हैं ए स्केयर, ये टेन का ब्रैकेट लगा लें, तो ये भी मेरे पास क्या आएगा ten a square into two b की पावर थ्री, ठीक है, सॉरी ये थ्री होल स्केयर होल के ऊपर पावर है, टू बी दोनों के ऊपर है। इसी तरह हम जब आगे चलेंगे तो मेरे पास क्या आएगा प्लस फाइव कम्बिनेशन फोर, तो फाइव कम्बिनेशन फोर जब आप कैलकुलेट करेंगे कैलकुलेटर से तो वही मेरे पास क्या आएगा फाइव ही आएगा, ठीक है, तो five into a into two b की पावर फोर, और फाइव कम्बिनेशन फाइव क्या होता है जी, फाइव कम्बिनेशन फाइव क्या होता है वन होता है, ठीक है, आपने कैलकुलेटर फाइंड कर लेना, ए की पावर जीरो वन होता है, वो भी चाहे ना लिखें, और टू बी की पावर फाइव, टू की पावर आपने फाइव ले लेनी है, ठीक है, टू की पावर जब आप फाइव लेते हैं वो हमारे पास क्या आता है थर्टी टू आता है, ठीक है, तो ये आ जाएगा इंटू थर्टी टू और बी की पावर फाइव। तो इसको आपने सिंपल सिंप्लीफाई करना है और आपका क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। ए की पावर क्या आ गया फाइव आ गया, प्लस फाइव टू ज़ार ये आ जाएगा मेरे पास टेन, ए की पावर फोर बी। अब ये मेरे पास यहाँ पे क्या है, मैंने बी इस टर्म का स्केयर भी लेना है, ठीक है, तो एक तो मेरे पास क्या आ गया ये बाहर टेन है इंटू ए ए क्यूब और टू बी का से मैं स्केयर लूँगा वो मेरे पास क्या आएगा, मेरे पास आ जाएगा फोर बी स्केयर आ जाएगा, ठीक है, plus ten into a square और ये मेरे पास क्या आ जाएगा टू बी का जब मैं क्यूब लूँगा क्या आएगा ये मेरे पास टू का क्यूब एट और ये बी क्यूब, ठीक है। इस तरह प्लस फाइव ए, जब इसकी पावर फोर लूँगा तो ये क्या आएगा सिक्सटीन बी की पावर फोर और यहाँ पे मेरे पास क्या आएगा सिंपल थर्टी टू बी की पावर फाइव। तो मैं इसको अब क्या करूँगा, इसको सॉल्व कर लेता हूँ। तो मेरे पास क्या है सिंपल सिंप्लीफाई मल्टीप्लिकेशन करनी है जैसे हमने, ठीक है, टेन फोर ज़ार फोर्टी आ जाएगा, forty a cube b square, ten eight ज़ार eighty plus eighty a square b cube plus sixteen five sixteen ज़ार again eighty eighty a b की power four plus thirty two b की पावर फाइव। तो ये मेरे पास जो है वो मैंने जब एक्सपेंड किया किसको, ए प्लस टू बी की पावर फाइव को, तो मेरे पास जो टर्म आई है, जो मेरे पास आंसर आया है वो एक्चुअली ये आया। तो ये बहुत ही आसान क्वेश्चन है, ठीक है, और इसको सिंपल आपने Binomial theorem से एक्सपेंड करना है, ठीक है। जो Binomial theorem कौन से वाला, ये जो हमने भी यहाँ डिस्कस किया था, इससे आ, इसके अकॉर्डिंग आपने क्वेश्चंस को एक्सपेंड करना है और आपका जो है वो क्वेश्चन होने लग जाएंगे। अगर इसका मैं सेकंड पार्ट की बात करूं तो वो भी आपके जो है वो ए एल पी सिलेबस में जो है वो शामिल है, और इस तरह छठा पार्ट जो है वो भी शामिल है। छठा पार्ट को हम देखते हैं, सिक्स जो इसका पार्ट है वो भी बड़ा जो है वो आसान है। सिंपल जो है आपने जिस तरह आप पहले करते आ रहे हैं उसी तरह आपने सॉल्व करना है और आपका हो जाएगा। तो ये फर्स्ट क्वेश्चन को जो है वो सिंपल आपने Binomial theorem से एक्सपेंड करना है। अगर मैं क्वेश्चन नंबर टू की बात करूं तो क्वेश्चन नंबर टू का जो हमारे पास है बी पार्ट, ए पार्ट और पार्ट थ्री जो है ये इसमें जो है वो इंक्लूड है। तो मैं सेकंड पार्ट करता हूँ क्वेश्चन नंबर टू का। तो सेकंड पार्ट जो क्वेश्चन नंबर टू का है उसकी स्टेटमेंट कुछ इस तरह से है। क्वेश्चन की स्टेटमेंट ये है कि calculate the following by means of binomial theorem, कि हमने Binomial theorem से इसको सॉल्व करना है। क्वेश्चन नंबर टू की स्टेटमेंट मेरे पास कुछ ये है कि मेरे पास यहाँ पर मेरे पास क्या है, कैलकुलेट हमने करना है इसको 2.02 की पावर फोर को बाय Binomial theorem, कि हमने Binomial theorem से इसको जो है वो कैलकुलेट करना है। तो Binomial theorem से हम कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं कि सिंपल हम पहले इसको जो है वो Binomial बनाएंगे। अभी ये Binomial टर्म नहीं है, तो Binomial टर्म बनाने के लिए हम क्या करेंगे कि इसमें जो इंटीजर पार्ट और डेसिमल पार्ट को अलग अलग कर लेंगे, ठीक है। तो मैं इसको लिख सकता हूँ टू पॉइंट ज़ीरो टू की पावर फोर को मैं लिख सकता हूँ टू प्लस ज़ीरो पॉइंट टू, ठीक है। मैंने डेसिमल पार्ट अलग कर लिया तो इसको मैं ऐसे कर सकता हूँ। अब ये मेरे पास Binomial बन गई है, तो अब मैं करूँगा इसके ऊपर Binomial theorem एक्सपेंड करूँगा। सेम एज मेरा सारा काम कैलकुलेटर का है और मैं कैलकुलेटर से इसको अपने सिंपल फार्मूले की मेथड से जो है वो सॉल्व करता जाऊँगा और मेरे पास जो कोफिशिएंट्स आते जाएंगे और टर्म्स आती जाएंगी, ठीक है। तो मैं इसको एक्सपेंड करता हूँ। मेरे पास कैसे करेंगे जी, मेरे पास two point two plus point zero two की पावर क्या है, फोर है, ठीक है, सॉरी ज़ीरो पॉइंट टू नहीं two point yes zero point zero two, zero point zero two, ठीक है। ये मैं यहाँ मिस्टेक है, आपने करेक्ट कर लेनी है, पॉइंट ज़ीरो टू। तो अब मैं क्या करूँगा, इसको एक्सपेंड करूँगा। पहले मैं इसको सिंपल फॉर्म में लिखता हूँ, क्या है एन की पावर यहाँ पे वैल्यू क्या है, फोर है, ठीक है। तो मैं लिखूँगा four combination zero into first term मेरे पास क्या है, टू, टू की पावर हाईएस्ट जितनी हमारे पास है फोर, और साथ में जब zero point zero point zero zero point zero two की पावर जब मैं जीरो लूँगा तो वो तो वन आ जाएगा, ठीक है, प्लस फोर कम्बिनेशन वन, ठीक है। अब टू की पावर रिड्यूस करनी है, फोर थी थ्री आ गई, और उसकी पावर इंक्रीज़ करनी है, ज़ीरो थी तो वन आ जाएगी, ठीक हो गया। इस तरह फोर कम्बिनेशन क्या आ जाएगा मेरे पास, टू आ जाएगा, और टू की पावर रिड्यूस कर दी और उसकी पावर मैंने बढ़ा दी, तो ये मेरे पास क्या आ जाएगा, टू आ जाएगा, plus four combination three into two की पावर वन जो है वो टू ही रहेगा, और यहाँ पे मेरे पास ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू की पावर थ्री बन जाएगा, और प्लस लास्ट पे जाके मेरे पास फोर कम्बिनेशन फोर, और मेरे पास क्या आएगा, टू की पावर ज़ीरो वन होता है, और सिंपल मेरे पास ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू की पावर क्या आ जाएगा, फोर आ जाएगा। तो यहाँ इस तरह मैं इसको जो है वो लेके चलूँगा। और अब मेरे पास क्या काम है कि अब मैंने सिर्फ उनके कोफिशिएंट्स को जो है वो फाइंड करना है, और कोफिशिएंट को फाइंड करके इनको सॉल्व करके मल्टीप्लाई कर देना है, ठीक है। तो जो फर्स्ट मेरे पास आएगा फोर कम्बिनेशन ज़ीरो, वो तो वन होता है, ठीक है। फोर कम्बिनेशन ज़ीरो वन वो तो वन आ गया, और मेरे पास ये भी चीज़ वन बन रही है, ये भी वन बन रही है, लेकिन जो टर्म बन जाएगी वो ये वाली है। टू की पावर फोर कितना होता है, one into sixteen into one, ठीक है। ये मेरे पास मैंने ये सारे सॉल्व करने के बाद ये चीज़ लिख दी। अब फोर कम्बिनेशन वन क्या है जी, फोर कम्बिनेशन वन क्या है, फोर होता है, ठीक है, इसका आंसर फोर आ जाएगा। टू कम्बिनेशन थ्री का आंसर क्या होता है जी, टू कम्बिनेशन थ्री का आंसर होता है जी एट, और साथ में मेरे पास मल्टीप्लाई हो रहा है ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू, ठीक हो गया। प्लस अब मैं क्या करूँगा कि फोर कम्बिनेशन मुझे टू फाइंड करना है जो कि सिक्स होता है, ठीक है, सिक्स आ गया, सिक्स इंटू टू का स्केयर क्या होता है फोर, ठीक है, और साथ में मेरे पास क्या आ गया ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू की पावर टू। तो मैं ये फाइंड कर लेता हूँ कैलकुलेटर पे, आपने भी कर लेनी है। ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू की टू का स्केयर लेंगे तो मेरे पास आएगा आ, जी वो कैलकुलेटर पे जब सॉल्व करेंगे हमारे पास आएगा zero point zero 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 four, ठीक है। इस तरह जब मेरे पास नेक्स्ट में चलता हूँ तो मेरे पास क्या है, ये मैंने आ, जी four combination two, four combination three find करूँगा तो फोर कम्बिनेशन थ्री मेरे पास क्या आएगा, फोर कम्बिनेशन थ्री अगेन मेरे पास फोर आता है, ठीक है, तो मेरे पास फोर आ जाएगा यहाँ पे इसका four into two into zero point zero two की पावर थ्री। तो इसको भी हम फाइंड करेंगे तो कैलकुलेटर पे करने के बाद इसका आंसर आ रहा है ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो Zero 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 eight, ठीक है। ये मेरे पास पाँच दफ़ा ज़ीरो आया पॉइंट के बाद और ये आ गई टर्म। इसके बाद मेरे पास क्या आएगा, प्लस, अब मेरे पास क्या है, फोर कम्बिनेशन फोर, ठीक है। फोर कम्बिनेशन फोर करूँगा वो तो वन होता है और मेरे पास simple zero point zero two की पावर क्या आ गया, फोर। तो जब इसको फाइंड करूँगा कैलकुलेटर पे, ये मेरे पास इसका आंसर वन आ रहा है और ये आ जाएगा ज़ीरो पॉइंट, ये कैलकुलेटर की सारी गेम है, आपने कैलकुलेटर भी साथ साथ करते रहना है और आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। इसमें कितने ज़ीरो हैं जी, एक दो तीन सिक्स ज़ीरो हैं, ठीक है, फोर फाइव सिक्स और सिक्सटीन। ये आपने कैलकुलेटर पे ख़ुद भी घर में चेक कर लेना है, ठीक है, साथ साथ तो आपको समझ लगती जाएगी। तो ये हमारे पास क्या आ गया क्वेश्चन टू। अब आपने क्या करना है, इसको सिर्फ सिंप्लीफाई करना है, मल्टीप्लाई करना है और आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। ये तो सिक्सटीन को जब इनसे मल्टीप्लाई करूँगा तो ये मेरे पास सिक्सटीन ही आ रहा है, ठीक है। जब इसको मल्टीप्लाई कर रहा हूँ, सॉल्व कर रहा हूँ सारे को, फोर को एट से मल्टीप्लाई करें, एट फोर ज़ार थर्टी टू को जब ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके पास आंसर आ रहा है plus zero point six four answer आ रहा है, ठीक है। इस तरह जब सिक्स को फोर से करेंगे और उसके बाद इसको इस नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे तो मेरे पास आंसर आ रहा है जी zero point zero zero nine six. इस तरह प्लस नेक्स्ट टर्म जो है मेरे पास बनती है ये वाली, इनको जब मैं सॉल्व करता हूँ, इसको जब मैं मल्टीप्लाई करता हूँ कैलकुलेटर पे तो मेरे पास जो आंसर आ रहा है वो आ रहा है zero point zero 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 six four and plus last वाली टर्म जो है इसको जब मैं करता हूँ तो मेरे पास वो तो वैसे की वैसे वन से ज़रब खाने के बाद आ जाएगी zero point one two three four five six times जो है वो ज़ीरो है और ये आ गया। अब आपने इनका सिर्फ समीशन फाइंड करना है। जब आप इनको सम करेंगे तो ये सिंपल हमारे पास आंसर आएगा sixteen point six four nine six six four one six, ठीक है। तो ये मेरे पास एक्चुअली आंसर आया है किसका, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू का, जब हम इसको इसका स्केयर एक्सपेंड करते हैं, ठीक है। तो एक्चुअली आपने इसी वे में सारे आंसर जो है वो फाइंड करने हैं। और अभी आपने क्वेश्चन नंबर वन टू जो एट पॉइंट टू में है और इसके अलावा भी जितने भी क्वेश्चन हैं, तीन चार और भी हैं, एक दो एक दो क्वेश्चन मैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में करवाता हूँ आपको, और आपने यहाँ तक जो है ना वो खुद सॉल्व करना है।